आज मैं लेकर नहीं हो आपके लिए हल्वा इस्टाइल हल्वा जितना ही देखने में टैस्टी लग रहा है उसना खाने में मज़ेतार लगेगा आपके घर में बच्चों बड़ो को बहुत जादा पसंद आएगा ये देखे कितना इसका बढ़िया कलर आ रहा है मैंने अपनी दिया के भाटके करें करते हैं जीऊ बड़ अब पाने चाहँ आल दो जाँ आए घर जाने जूनके 7-100 वेटे नहीं को रंग जोनख पाके दूए तो चुनिक भुलकी चाशनी नहीं बनानी है तौड़ा सा नारियल डाल देंगे किश्मिश ले लेंगे धियार , मैं पहले दोले दोलेंगे इन चीजों को अच्छे से नारियल रो पानी में मिला कर अभी से तरफ रख देंगे एक कटोरी मैंने सूजी लिया है उसका मैंने आदा कटोरी घी ले लिया है घी को गरम करने के लिए रख देंगे और मैंने लोही की कड़ाई लिया है मेरी लोही कड़ाई भारी तली की है आप भी कोई भारी बढ़ता लेने लग ये बेसन है ये वाला मैंने एक चमच बेसन ल लोग जो हल्वा बनाते हैं आधा रिफाइंटेल डालते हैं आधा वनस्पती घी डालते हैं यह हल्वा मैं घर पर बना रही हूं इसलिए मैंने देशीखी का यूज किया है मेरे इस हल्वा का टेक्ष बजार से अच्छा है और खाने में हेल्दी रहेगा इतने हमारी वीडिय को लाइक शेर चैनल को सब्स्क्राइब बनाना न भूलें यह देखो सूजी ने घी छोड़ दिया है अब यह मगज है यह डाल देंगे इने भी तोलो साब सूजी का साथ भूनेंगे अब 20 तड़कने लगे हैं अब जो हमने चीनी का पानी बनाया था वो पानी डाल देंग गैस को इस टाइम फुल खोल देंगे पाच्छा सफैद इलाची ओकली में कूटकर डाल देंगे जब सफैद इलाची हम है फिरेश कूटकर डालते हैं तो बहुत अच्छी खुश्प आती है उबाल आने लगा हम गैस को मीडियम कर देंगे टूटी फूटी है मैंने दोकर जबाल देंगे इनको विलाएंगे लोग अपना हलवा रखते हैं तो और रूपए को बंद करते हैं अब हम हलवे को डिशाओट करते हैं वाई लोग जींदा इसलिए बहुत ज्यादा ट्रेस्टी होता है और मज़ेगा लगता है सब्से आइस कितना हलवा इस्ट्राइल हल बाइब बाइब भाइब